इक आंकार सतनाम करता पुरक निर्पो निर्वैर अकाल मूरत अजूनी से भंगुर परसाद मन कामना तीरत देहे छुटे गरब गुमान ना मनते हुटे सोच करे दिन नसर रात मन की मैल ना तनते जात इस देही को बहुत सादना करे मनते कभूना विख्या टरे जल तो वै बोदेह अनीत सुद कहां हुए काची पीत मन हर के नाम की महमा उच नानक नाम उद्रे पतित बहु मूच सदकार योग गुरु प्यारे दर्शक सजणों सद्गुरा दिया पार बख्षिश तयाब सब्दे से योग नाल सुखमनी साब दी लड़ी बार विचार चल रही है आज असां तीजी अश्ट पदी दे तीजे पदी विचार करनी है इस तो पहली पादविच सद्गुरा ने होमे नू नाम सिम्रन दे विच सब तो बड़ी रुकावड़ दस्या सी तो इस पादविच पाश्या होमे नू दूर करन होमे नू विर्थ करन दे सादन दासरे हन सद्गुरु फर माउं दे हन मन का मना तीरत दे छुटे गरब गुमान ना मनते हुटे होमे नू दूर करन दे जड़े वी सादन आम अपनाए जान दे हन उनना दी विचार सपाश्या दे हन गे वारी के इतारमक संपरदाए इस सफारश कर दे हन के तुसी तीरत दे जाके वास जाओ उत्थे अपना कार बना लो उत्थे तो अड़ा सरी छुटेगा तो तो अनू मुक्ती प्रापत हो जाएगी पर परमे शर्ते इस जीव मनुख दे विच जिड़ी मेन मुक्र रुकावट है वो ता हमें दी है गर्ब गुमान दी है संसार विचा के जो कुछ वियसी थोड़ा बहुत प्रापत कर लिया हर वेले उसे दाई बुखार सानु चड़े अरेंदा उसे दाखुमार चड़े अरेंदा बगत रुदा जिड़ा फुर्मान है हम बढ़ कभी कुलीन हम पंडित हम जोगी सन्यासी ग्यानी गुनी सूर हम दाते एबुद कभेन नासी तानपदारत या संसारक पदी पोजीशन दी दा गाल चड़ो जड़ा कोई ग्यान अदे आतम तरम ते होर कला दे गुन भी प्रापत कर लेंदा है हालांके बड़े उच्चे गुनहन सेष्ट गुनहन उन्हों ही आपना गुना दा हंकार हो जन्दा है तो पगतर अफ़ास केंदे हैं असी बड़े बड़े कभी होंदे हैं जी साड़े वरका कभी कोई नी असी बड़े उच्ची कोल दे हैं असी पंड़त हैं विदवान हैं असी बड़े बड़े योगी हैं योगी हैं विच भी बही कही तरह दे सेक्ट हैं वो एक डूजे सेक्ट नाल नहीं मिल दे जैसी बड़े बड़े सन्यासी हुन दे हैं कारबार छड़ देता परवार छड़ देता हला हुमें नहीं गई हुन भी मुनुक हुमें दी पांड़ा अपने सिर्थे चुकी फिर रहा है तो ए ग्यानी गुनी सूर हम दाते असी बड़े ग्यानवान परोशांजी असी बड़े सूर में हैं असी बड़े दानी हैं ए गल ए हंकार ए बुद्ध का बेहन नासी ये कदे खतम भी नहीं होंदी तो इस करके पामें तीर्थांदा इश्णान करी जाओ तीर्थांदा जाके कारबना आलो तो जेकर मान विच हाला में हंकार है गरब है गुमान है तो फिर वाई ग्रू देदार ते पहुंच नहीं है कबीर जी दश्बत आया गुर गुरान साविचर के मनुख आपने सरीर नू बड़ी सोनी तरह मान मान के साफ करदा पर जिड़ी मन नू महल लगी हो या उदे बारे हो सोच दाई नहीं सो जदों तक मन दी महल नहीं सोती जाएगी पर में शुदा मिलाप नहीं हो सकेगा कोई बंदा दिन रात पामेशनान करदा रवे दिन रात तो तीरता ते टुबी मारदा रवे जिड़ी मन नू महल लग गई है उस सरीर दे तो उननल साफ नहीं होनी कबीर जिड़ी साखी है जो है शबर दे दारते बनाई गई है या कटी है केंदे निक वारी कोई योगी कोई सन्यासी कोई सादू ना को लाए ते केंड लगे कबीर जी चलो अठाट तीरता दा सफर कराईए यात्रा कराईए तो कबीर जी ग्यानी सन ब्रम ग्यानी सन जान दे सन भई तीर था थे ना अंगा कोई फाइदा नहीं जो तक मन साफ नहीं होया कहने लगे पाई मेरे कोई तो फुरसत नहीं है कबीर जी तो जुलाए सन कपड़ा बुन दे सन तवेच के अपने परवार दा गुजारा कर दे सीगे कहना लगे मैं तो जानी सकदा आ मेरे के कल काम बढ़ा है तोसी चले वखुशी है तोसी इंज करो मेरे कोल एक लोकी दा खोल पे आ है जी दी मैं चीपी बढ़ाना चानना तोसी ये खोल ले जो लोकी करदे दो जो तो सुक जानदा है उड़ा मोटा सारा खोल उंदा है, विच्छों गुधा निकल जानदा है, खोल रहा है जानदा ते साधुआ ने ओखोल लै लै लिया कभीर जी नो बहुत मंदेसान आदर कर देसान कभीर जी दा जित्थे भी जान उते खोल दी भी नाल वो लोकी देवी डूबकी दौान उठार तिरसनादा 싸न कीता थे बडा ख् Karl कीता भी ये लोकी भी नालनाल इसमों उन्यों उन्य रही है जिदो मुड्त किया है कभी जूनू मिले लोकी जित्ती किया है ते महराज पूरे अधार तिरसनादा 싸न करके आई है तो अड़ी लोग की भी एक भी तीरत नहीं चड़ेया कभीर जी कहने लगे बड़ी खुशी है तुसी आयो इतना पुइतर कम करके आज तो अड़ा पोजन मेरे कोल है आज शाम दा पोजन मेरे कोल चखो तो उन्हा ने संतांदा सादांदा पोजन बनाया दो संदर पदार्थ बनाये चट्टी परकार दे एक चट्नी भी बनाई तो जदों सादू सुन्यासी और जो पोजन चखन लगे सारा पदार्थ खटे मिठे सलूने बड़े स्वादी पर जदों चट्नी नो मू लानतां एक दम जहर कोड़ी चट्नी हैरान हो गए कभीर जी नहीं की मजाग की तगा डिनाल कहने लगे मारा ज़े चट्नी कादी बनाई है ये तो बड़ी कोड़ी है बाकी इतने चंगे पदार्थ बनाए कभीर जी कहने लगे पाई ये चट्नी ता सब तो स्वादी होनी चाही दी सी उना किया जी क्यों? केंड लगी उसे लोकी दे खोल दी चटनी बनाई ए जिरी तुसी एठाठा तीरता ते नो आके ले आयो तो कुबीर जी दा शब्द भी आया है लोकी अट सठ तीरत ना आई कोरा पन तो न जाई अठाठ तीरत ना इशनान करके भी लोकी दा कोड़ा पन नहीं गया तो इस करके काया मांजस कौन गुना जो कट पीतर है मलना जदों तक मानविच मैल है सरीर दे तो उननाल कुछ नहीं होना सो एक गल पकी करके गुर्मत ने मनी सब तो पहली जब जब जी साविच सब तो पहला ही उपदेशे है के सोच ए सोच ना होईजे सोची लखवार सोच दा पाव इशनान है तो बार ले आँ शनानाल मन नहीं साफ होना यह नहीं के बार ले शनान ही नहीं करने सरीर नो मेंटेन करने वासते बार ले शनान भी जरूरी है पर इदाए यह मतलब नहीं कि शनान करनल किते fij है मनोक नुपरमेशन मिल जन्दा या मन साफ हो जन्दा ऐसा नहीं है थो असली जो है सिम्रन ही मनन नुसाफ करसकदा मन दी मेल मन दा गर्बग़ मान बारमुखी शनान नाल कुल दूर नहीं हो सकदा ये बानी विच वार वार दिड़ कीता गया है इस देही को बहुत सादना करे मनते कभूना बिख्या टरे बार मुखी कई तरह दे करमकान मनुख इस सरीर द्वारा करी जानदा सानुता सद्गुरां दी बक्ष शोई शबत दे लडलाता ससंगत दे ललाता पर केंँ तरमा विच बहुत जादा करमकान ढान हर तरम दे दा रूप जड़ा है करमकानडी बना दिता गया तो जेकर सरीर दे के तरह दे सादन confess मनुख करद रवे के तरह दे सादना करे जोग दिया कितने कठन सादना माहन होर जैनियां दा कितना ओखा मारग है होर के इतरा दियां सादना हन इना बारे बाणिवी थाओं थाओं जिकराए गुजरी राग विचर सद्गुरु गुरु रजन देव पाशाई फरमांदे हन किरिया चार करें खट करमा इतराते संसारी साद दा-सारात रमदा अचरन बारमुखी करमकांड हो गए तो खट करमा बरामना दे चे करम सब तुन सेश्ठ मनें गए हन विदिया पणनी विदिया पड़ानी या करने या कराने दान दे लेने ते दान दुआने तो एक करम सारे संसारी इसे कम्मँच लगे ऊजए हैं कि बार मुखी करम कांड कर लिए पर अंदर दिजडी मानदी मैल लगी ऊजए है वो इस तरीके नाल दूर नहीं हो सकती हूमेंदी ते गुरूदी संगत तो बिना, गुरूदे सिम्रं तो बिना गुरू दे दस्यों मारग तो बिना इनसान जीवन दिवाजी अखीर हार के चला जन्दा सो इना करमकांडा नाल माननी साफ हुन्दा पार्शा फ्रमांदेहन 68 मजन करिस नाना प्रमया आए तरसारी अनिक सोच करें दिन राती बिन सद्गुरें दियारी 58-53 शनान भी करके आगे सारी तरती दा चकर लगाके आगे कही तरह दे शनान कीते कही तरह दी शुदी दे सादन अपनाए दिन रात ही उदे कमाते लगे रहे पर गुरू दी संगत तो बिना गुरू दी अबदेश तो बिना गुरुदी सिख्या दो बिना बिन सद्गुरंदे आरी या नेरे विची रहे ग्यान प्रापत नहीं होया तावत तावत सब जगतायो अब आए हरद्वारी दुर्मत मेट बुद्ध परगासी जन्नान क गुर्मुकतारी पटक पटक के सारी जिन्दगी अनिका तरह दे करम कांड करकर के मन नो शांती नहीं आई होन अखीर हार के गुरुदे दुआरे ते आए हा ते गुरु पाशा दी बक्ष शोई दुर्मत मेट बुद्ध परगासी सद्गुरा ने जिली दुर्मत सी माडी मत सी उन्नों मटाता ते गुर्मत परकाश हो गया ते होन जन नान गुर्मक तारी गुरु दी सिख्या दुआरा होन साड़ा जीवन तर गया पार उतारा हो गया सो इस तरह जदों तक मनुख गुरु दे लाड नहीं लगदा ते गुरू दी सिख्या लाएके नाम सिम्रन नहीं करदा उतों तक दीकती नहीं है होर पामे ओ कितने ही सादन करदा रवे जलतो वै बौदे अनीत सुद कहां होई काची पीत इशनाना दा बड़ा ही महत्वै साड़े देश विच के तरह दे इशनान हन कुमदा इशनान है गंगा जमना गुदावरी दे इशनान हन ते ए सारे ही इशनान मावे मनुख दिन राद करदा रवे जलतो वै बौदे अनीत लगातार ही आपने सरीर नू पाणी नाल तौंदा रवे तौंदा रवे और माटी का क्या तो पैर सौमी मानस की गाते ही मिट्टी नू की कोई तो लेगा जितना मिट्टी नू तो ओगे उतनी होर विचो मैल निकलेगी तो सरीर वी ता मिट्टी दा बढ़िया है पांच तत्त तन रच्चियो ए पन्या तत्त ता पुतला है इस नू तो अनल की बढ़ेगा सो मन जिड़ा है उस सिम्रम तो बेना साफ नहीं हो सकदा सद्गुरा ने सानू बहुत ही खुले शवदा विच सपष्ट शवदा विच दास दिता सारंग की वार विच मैला ती जा अमर दास पाईशा आप गुरु मिलाओ तो पहला वी वार तीर्था दाईशनान करने जिए उनने अपने जीवन विच उसनो पूरी तरह आजमा के वेखिया ते खीर फिर गुरु दे शरना चाहे ता मन नुशान्ती प्रापत होई उनना रप्रेटिकल तजर्बा उआप केंदे है सारंग की वार विच गुरु अमर्दास पाश्या जिन्नी नाम विसारिया बो करम कमावें होर नानिक जमपुर बदे मारियें जो सन्नी उपर चोर ऐसी यां उदारना ऐसे दिश्टान तित्ते हैं जड़े हर कोई समझ सकता कि जड़े परमेशिदा सिम्रन पूल गए ते सिम्रन नो चड़के होर के तरह दे करम कांड करी जान देएं उनन दी हालत क्यों जई है जिस तरह किसे चोर नो सन लाउंदें ही कारवाले पकड लें ते जिस कारवाले उस मोके दे पकड लें जड़ों सन मार ले आया है तो उस दी कितना कुटापा होएगा उस दी कितनी शामत आ जाएगी तो इसे तरह मनुख जड़े करम कांड जब पहए हैं तो इस तरह मारे जान गे जिस तरह सन नहीं उपर चोर पावना दे पचावता कोई सादन नहीं है वो असलिक कारज जड़ के वियर्थ कारजा दे मगर पहए गए और इसे तरह आपनी जिन्दगीरों पर बाद कर रहे हैं तो इक कच्ची मिटी दा बने शरीर ये कि में पाणी नल साफ हो सकदा ये करम कांड़ा नल इस ती किस तरह गती हो सकदी है एता सिम्रन द्वारा ही मन शुद होवे मन दी मैल उत्रे काम करोद हो में हंकार उत्रे ते फिर वाई गुरू दी बक्षिश होवे तो सद्गरू निरना कर दे अन हरेक पादे अखेर वेच मन हर के नाम की महमा उच नानक नाम उद्रे पतित बहुमूच पाशर केंदे अन पाई सारें ही करम कांडा ना लोओ वाई गुरू अकाल पुरख दे नाम सिम्रन दी वड़ी वड़ी आई है आद काल तो इस गलनू पगत संत मापुरख मंदे आ रहे हन के परमेशर दे नाम दे बराबर दा होड कोई सादन नही है सो परमेशर दे नाम दी बहुत वड़ी वड़ी आई है ते ए नाम सिम्रन करके सद्गरू केंदे हन नानक नाम उधरे पतित बहुमूच पतित हुंदा जड़ा के पापी मनुख है हर तरह दे करम करके अपना जीवन जड़ा जिसने जंदा कर लिया पर एऊ-ज़ा पतित एऊ-ज़ा पापी अपरादी मनुखवी जे परमेशर दे सिम्रन वे जुड़ेगा ता एक नहीं दो नहीं पतित बो मुझ कितने ही यो जियां पततां दा कुकर्मियां दा अतर्मियां दा पापियां दा सिम्रन करके उधार हो गया है इस गल नो सद्गरू एक दम बड़ा सॉलिड परमान दे के समझा रहे हैं साहिब स्रीगरू तेक बहादर पाशाजी मौरूर आगविज फरमान दे हन कि परमेशर दा नाम जड़ा है हरे एक लए सुखदाई है कोई बंदा हो वे कितनी नीमी वस्ताते भी पहुँच जाए जे फिर भी वो वाई गरू दे नाम दी ओट ले लवे ता उदा उदों ही पार उतारा हो सक्दा सद्गू दा बड़ा ही पॉपलर शवद है बड़ा हरमन प्यारा शवद है कि परमेशर दा नाम ता हर वेले हर इक लए सुखदाई है ते के पुरान उदारना दे के सद्गूर्फ मांदेयन हिंदू तर्म विच हिंदू गरंथां विच इना दिया उदारनन आया हन के यो जे पापी मनुखवी सिम्रन करके तर गए उदे विच अजामल दा नामाउंदा जड़ा के अपना जीवन जड़ा जिसने कुकरमा करके बरबाद कर लिया सी उद अभी पार उतारा हो गया एक गनका दी गल आई है कि गनका जड़ी सी गनका पाव वेस्वा वेस्वा दे करम कर दी सी आपना पूरा जीवन ही वेस्वा करम करके उने गन्दा कर लिया बरबाद कर लिया पाइसा पाई गुर्दास जी ने में जड़ी कथा पागता दी वारविच दस्वी वारविच लिखी है पाईसा फरौपन दे गनका पापण होए कै पापणा बलहार परोता महापुरक अचान चक गनका वाड़े आये खलोता के बड़ी पापन सी रोज कुकरम करदी सी वेस्वा वाले ते आपना जिसना उसने आपना पूरा जीवन ही पापा नाल पार लेया गाल विच पापा दा हार पा लेया पर ऐसी रापदी वालो उदे ते बक्षिछ होई कि कुवरी कोई महापुरिश संत अचानकी उदे वेड़ विचान के खलो गया के अधियान के बारश लगी होई सी ते संत जारे सी के उननों होड़ कोई रस्ता न लबा होड़ कोई ओट न लबा टिकाना ना लबाओ गनका ले बरामदे जागे खड़े होगे तो दुर्मत देख देयाल होए हत्थों उसनों दित तोता राम नाम उदेश कर खेर गया देवने सहोता 25 पर ग्रास के गनका नों देखे आभी एक महापुर शागे उदे जीवन अंदरों ही बदल जिस तरह कोई हल चल हो गई अंदर मानवेचर तो उने संता अला पैरी पै के स्वागत कीता आपने कोल बिठाया तो आपना सारा जीवन उना जी राख देता तो संता तो सारे अला पाला कर देए संता ने उसनों पर मेश्यत दे नाम सिम्न अबदेश कीता तो संगत लेकों के संगत बहुत वड़ा सादन है उननों तोता दे देता जिननों नाम राम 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 करन दा अब आस पे आवया सी तोते नों जो सिखा दे हो ओई बोलदा रेंदा ओ राम राम बोलदा सी तो इस तरह ओव स्वेरे उटके रोज तोते नाल ओवी राम राम बुरन लग गई तो अखिर ऐसी अवस्था ओदी पहुच गई कि पतित उद्धारन राम नाम दुर्मत पाप कले वरत होता कि परमेश दा नाम था पतता नुमी मापिया नुमी पार उतान वाला है तो उने जड़ा अपना पूरा जीवन ही गंदा कर लिया सी कुकरम करके वो पूरा दा पूरा उदा जीवन जड़ा सी वो सिम्रं ते नाल साफ हो गया निर्मल हो गया कि अखीर समय ओ जमा विच ने अपने नरका विच नहीं गई उनने ड़ा गोता उननों नहीं खाना पया पाव आम तो तो विच्वास है कि जड़े पापी उननो नरका मी जाना पेंदा है गिड़े संथ हन साध हन उस्वरगां भी जान देयां नाम सिम्रन करने वाले तो पाई सब गोई पर देयां के पाई उसनों नरकां विच नहीं जाना पे आ इतनी दुस्ट नों इतनी पापन नों मी तो अखीर परमेशर दे नाम सिम्रन द्वारा उदा पार उतारा हो गया अंतकाल जम जाल तोड नरके विच नाखाद सगोता गई बैकुंठ बैबान चड़ नाम रसाइन छोते चोता नाम एक रसाइन दी तरह जीवन विच कम करदा ते सारे पाप सारी मैल तो ओदेंदा ते खीर वो गनका वी पेकुंठ गई सुर्ग ताम नों गई थाओ निथाओं मान मनोता परमेशर दा नाम जड़ा है वो निथाओं यांदा भी थाओं है निमाने यांदा भी मान है ओ हर एक मनुख नो जिस अवस्थात भी कोई मनुख पहुँचा होया कितना मी पापी प्या होए अपरादी प्या होए उथोई उद्धी मुक्ती कर दिन दा है उदाव पार उतारा कर दिन दा है तो गनका हूंगत पाई गनका हूंगती होई मुक्ची प्रापत होई इसे दरा सद्गुरु केंदे हन पंचाली को राज सबा मैं राम नाम सुद्याई ताको दुख हरे उ करना मैं अपनी पैज बढ़ाई द्रूप दी दी कथा अपन सारे जान दे हैं महापारत दी कि जदो उदे पती भी बेबस होगे और जुए विचना ने उसनों हार देता उन्हें फिर वाई गुदा सिमन कीता ते परमेशर ने उदी बोड़ी कीती उदा दुख दूर कीता तो जिड़ा भी मनुख एनि किसे जात देनाल किसे वर्ग देनाल नहीं जोड़िया जड़ा भी परमेशर दा सिमन करेगा सदुर केंदे हन जैनर जस किरपा निद गायो ताको पहो सहाई कहो नानिक मैं एही परोसे गहियान सरनाई जड़ा भी उस परमेशर दी बक्षिस दौरा उड़ा जास गावेगा उड़ा सिमरन करेगा उसे नो परमेशर सहाई होएगा और एही विश्वास है पका पक तांदा संतांदा के मैं मी गुरु पाषिया केंदे सद्गुरु दी शरनी चाया हन गुरु दी शरनी चाया हन हम परमिश्य दिश्रने चाया हां तो ए सब तो उच्छा सादन वार वार सद्गुरिस मुद्रिड कर रहे हैं के नाम पगती जड़ी है ए सब तो स्रिष्ठ है हर दो आप दोख कष्ठ देना निवारन हो सक देया तो सारे पद्दी विचार है दाइगो अंबेद इंवार अपन चाया हो ए पुच आप कर दोख कर दोख कर दोख कर दोखनी। ए ज विचे परीज पूलby दोख कर दोखा हो Only the glory of divine name can purify the soul As countless sinners have been saved before by this method वाइगर जी का खालसा वाइगर जी की फत्र